Controversial reality show Bigg Boss 17 बड़ी खबर लेकर हम आपके सामने हाजिर हैं। जी हां, आपको बता दें कि अब bigg boss 17 का अंतिम पड़ाव बेहद नजदीक है। शो का ग्रैंड फिनाले बस दो हफ्ते की दूरी पर है। फिलहाल शो में फैमिली वीक चल रहा है। कुछ घर वालों के घर वाले आ चुके हैं और कुछ के अभी आना बाकी है। इस वीकेंड में अभिषेक की मां बिग बॉस में एंट्री लेंगी, वो अपने बेटे के साथ मिलेंगी। साथ ही जाने से पहले isha malviya को फटकार भी लगा के जाएंगी। ईशा को सिर्फ अभिषेक की मां ही नहीं बल्कि karan johar से भी डांट पड़ने वाली है। इतना ही नहीं, मेकर्स ने अपकमिंग एपिसोड का प्रोमो भी जारी किया है जिसमें ये दिखाया गया है कि अभिषेक की मां घर पर आती हैं और वो अपनी मां को देखकर फूट फूट कर रोने लग जाते हैं। अपने बेटे से मिलने के बाद अभिषेक की मां ईशा से भी, अ, अकेले में आकर मिलती हैं और उनसे भी वो बात करती हैं। वो उनसे, अ, बहुत सारे सवाल भी पूछती हैं। उनसे पूछती हैं कि उन्होंने कब अभिषेक को, अ, थप्पड़ मारा उनके सामने, जैसा कि उन्होंने बताया था कि ईशा ने कहा था कि मुझे अभिषेक ने थप्पड़ मारा। इतना ही नहीं, ईशा खुद को वहां पे जस्टिफाई भी करती हुई दिखाई देती हैं। वो उनसे कहती हैं कि अगर तुम्हें नहीं पसंद तो उनसे बात मत किया करो, लेकिन उसके बारे में भला बुरा कहना बिल्कुल बंद कर दो। आगे, अ, प्रोमो में ये भी दिखाया गया है कि karan johar किस तरह से ईशा को ज़बरदस्त तरीके से, अ, डांट भी रहे होते हैं और प्रोमो में ये भी दिखाया गया है कि शो के होस्ट करण ईशा को मुनव्वर के लिए बताई गई बातों पर भी या मुनव्वर को लेकर जो भी बातें वो करती हैं इसके लिए भी वो उन्हें रोकते हैं। वो कहते हैं कि ईशा अपने आप को देखो, ईशा मुनव्वर कई लोगों को, अ, यूज एंड थ्रो कर चुका है। जिस तरह की बातें ईशा उनके बारे में करती हैं इसको लेकर भी karan johar उन्हें फटकार लगाते हुए दिखाई देते हैं। वहीं मुनव्वर की बाहर की जिंदगी और पर्सनल जिंदगी में वाकई बहुत ज़्यादा अंतर है। ये सारी बातें karan johar ईशा को कहते हैं। उन्होंने कहा कि दूसरे के रिश्ते में उंगली करने से दूर रहें। इस पर karan johar ने ईशा को ज़बरदस्त फटकार लगाई है। इतना ही नहीं, वीकेंड के बारे में करण विक्की की भी क्लास लगाते हुए नजर आएंगे। वो उनसे कहते हैं कि जब आपकी माँ अंकिता से सवाल पूछती हैं तब एक पति होने के नाते आपको उनके पीछे खड़ा होना चाहिए। मैं आपको, अ, आपकी माँ के खिलाफ बोलने के लिए नहीं कह रहा हूं, लेकिन पत्नी से पूछना चाहिए कि आखिर हुआ क्या है। इसके बाद अंकिता और विक्की आपस में बात भी करते हैं। आपको bigg boss के इस एपिसोड का कितना इंतजार है ये हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए और bigg boss में आपका कौन फेवरेट है ये भी हमें बताना बिल्कुल ना भूलिए। और आप इसी तरह की वीडियोस के लिए जुड़े रहिए Reporter Ji के साथ।